अब हमारी मज़े की बेट चिकन पैटिस रेड़ी हैं बिसमिल्ला रह्मान रहें यह देखें बहुत ही मज़े की यह पैटिस बनी है बिसमिल्ला रह्मान रहें असलाम लीकुम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आप Θतों आप सब खायरियत से होगे तो आज मैं आपके लिए चिकन पैटिस की रेसिपी लेकर आयए हुँ चिकन पैटिस को हम इस बैट्स के साथ बनाएंगे ए लिए हमएं कई चिकन उइसवाई चिकन आदी चमच नमक, आदी चमच जीरा, दो चमच लिए मैंने कॉन फ्लोर के, एक चमच सिर्का, एक ही चमच स्वया सॉस, और एक चमच मैंने लिए ग्रीन चीली सॉस, और एक ग्लास दूद, तो चलिए अब हम अपनी रेसिपी को शुरू करते हैं, सबसे पहले हमने एक पैन मे अब हम इसमें डालेंगे प्यास, बिसमिल्लाइर राख्मान रहें, और इसको दो से तीन मेट के लिए हम फ्राइ करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे दूद, दूद में मैंने कॉन फ्लोर मिलाक के अच्छे से मिक्स कर लिए, अब हम इसमें डालेंगे, बिसमिल्लाइर राख्माने रहें, और इसको हिलाते रहेंगे, इसके साथ ही हम काली मिर्च का पॉडर डालेंगे, बिसमिल्लाइर राख्माने रहें, अब हम इसमें डालेंगे, अद्रिक लेसम का पेस्ट, बिसमिल्लाइर राख्माने रहें, और मिक्स करेंगे चीजे, अब हम इसमें डालेंगे नमट, बिसमिल्लाइर राख्माने रहें, जेरा, और इसको मिक्स करेंगे, बिसमिल्लाइर राख्माने रहें, बिसमिल्लाइर राख्माने रहें, और मिक्स करेंगे, बिसमिल्लाइर राख्माने राहें, सोया सौस, बिसमिल्लाइर राख्माने रहें, और ग्रीन चीली सौस, अब पैटी की पिलिंग जो है वो रेड़ी है अब हम इसके प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए रखतेंगे यहां पर मैंने 10 ब्रेट की स्लाइस लिए हैं अब मैं इनको सेंटर से काटूंगी बिस्मिल्लाइ रख्माने रहें अब हमारी पैटी की फिलिंग भी रेड़ी है और मैंने ब्रेट को सरकल में भी काट लिए अब मैं फिलिंग करूंगी बिस्मिल्लाइ रख्माने रहें और इसके उपर मैं दूसरा रख्तों गेंगे ब्रेट लेठ् बगी के भी मैं ऐसे ही फिल करके रख लूँगी पैटी की कोटिंग करने के लिए हमने लिए हैं ब्रेट क्रम और दो अंडे सबसे पहले हम अच्छे से फैंट लेंगे सबसे पहले हम एक पैटी को उठा के अंडे में डिप करेंगे अच्छे सेंडे की कोटिंग करेंगे हम बैट कम की कोटिंग करेंगे साइडों से भी अच्छे से कोटिंग करेंगे और एक साइड पर रखते जाएंगे इसी तरह बाकी पैटी के भी हम कोटिंग करके रखेंगे पेहले सही कडाही में अफै करोने के लिए रखिया था अब ऑल्क्रपम हो गी है अब हम इसमें डालेंगे पैटी शणात्मात्स यद्ट उर्च भरिध रख वानव अब हम इसकी साइड चेंज करेंगे बिस्मिल्लाय रह्मान रहें दूसरी साइड को भी हम इसी तरह गोल्डन ब्राउन करेंगे अब पैटिस दोने तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गई हैं अब हम इसको सर्विंग प्लेट में निकालेंगे अब हमारी मज़े की बेट चिकन पैटिस रैडी हैं बिस्मिल्लाय रह्मान रहें यह देखें बहुत ही मज़े की यह पैटिस बनी हैं अकर आपको मेरी रैसीपी पसंद आती है तो प्लीज इसको लाइक किजिए अपने फ्रेंड्स फैमली के साथ शेयर किजिए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत पूलिएगा मिलेंगे अब हमारी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना खया रखेगा